आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें और साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली और भी सारी की सारी तो अच्छी रेसिपीज है उसका नोटिपीरिशन सबसे पहले मिलें आज मैं आपके साथ शेयर करना वाला हूं चीज ओमलेट क आपको डालना है तो डालना है बच्चों बढ़ने की जरूत निहीं इसके बगएर वी बहुत ही बढ़ीया तेस्ट आई है दो आंडे में लिए और दो चीज के लिए अब इसके बनाने के लिए है हमें सब सब पर लेक पेपर पाउडर नमक और तालियमिक्स हो जाए तब तक हमें इसको अच्छे से पैंटना है ताकि जब हम लोग चीज ओमलेट के लेर बनेगी तो उसके अंदर हरिक जाओ पर हर एक चीज होनी सी है तिर ऐसा ना हो कि हरी मिच एक तरफ हो गई काली मिच का पाउडर एक तरफ हो या अच्छे सबीट कर लेना है यह हो चुगा है अब इसके अंदर खुश नहीं करना है हम अब अब सिरे पूपिंग के आजाना है के लिए हमस्टारिंग में हमें इक पैन लेना है अगर नौनस्टिख लेते हो तो बढ़िया है अंदे में भी डाल सकता था लिए अंदे में मैं डाल था तो एक्जेट सैटनई होता था यह डिरूर नीन के चीज प्रॉपर आएगा है कि जगा अंडे के शेंटर से लेकर हिक साइड पर चीज एक्दम प्रॉपर रहे हैं इसे डालों के तब अब हमें चूले को अभी तक मैंने चादू नहीं किया था अब हम चूले को चाहू करें लेकिन चूले को इस तम लोहफि हीट पे चालू करेंगे चालू हो चुका है विसको लो हीट पे रखेंगे और बहुत ही कम ऑईल डालेंगे ऑईल से पितना के कि फ्यू टॉप्स कुछी थोड़ी सी कुझे ताकि हमारा जो चीज है वो बेन में स्टिक ना होगे है बहुत ही कम डालें कि अधरा जैसे ही थोड़ा चीज मेल्ट होने जाएगा हम अंटा डाल देंगे अब जीक सकते हो हमारा चीज जो हरा मेल्ट होने लगा है अब हम इसके अदर डालते हैं अगर आपको ऐसा लगता है कि यहां पर मिर्ची ज्यादा गिरी है तो टेंशन नहीं अभी थेक अच्छा ही है तो अभी यह स्टेच पर हम उसको फेला सकते हैं और इसको अब ढग देना है इसको ढग के अब इसको हम कुट करेंगे कि अबाद चैसे हमारा थोड़ा सा कुप हो जाए उसके बाद हमें इसके अंदर थोड़ा सा पाही डाग जाए एक या देड़ चम्मच की जितना ताकि हमारा जो अंडा है वो उसकी स्टीम में ही पके अच्छे से पक जाए हमारा ओमलेट कुप हो चुका है यह कैसे पता चलेगा यह यहां से अपने आप अपने उपर आने लगेंगा इसका मतलब है कि हमारा ओमलेट पुरा कुप हो चुका है अब हमें सिफ इसको फोल्ड करना है अच्छे से इसको दीरे दीरे नीचे चीज हमारा है जो शायद चिपका हो सकता है तो थेंशन नहीं लेना है इसको अच्छे से इसको फोल्ड करते जाना है थोड़ा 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 करके इसको हमें अच्छी एक लेयर बन चीज यलेगा नहीं बलके स्टीम हो और आप देख सकते हो कितना बढ़ी अ कलर आप इस को चाहो तो आप इसे ही खा सकते हो या पिर अप चाहो तो पाउ या कोई भी ब्रेट के साफ इंकॉपरेट कर सकते हो मैं तो सजेस्ट करूँगा आप ऐसे ही खाये क्योंकि इसके मज़ा ऐसे ही खाने में है इसके अलावा आपको अगर कोई भी नहीं रेसिपी जांगनी हो तब मुझे प्लीज बताइए मैं आपको वाक्त रेसिपी बना के दिखाऊंगा और ऐसे ही छोटे-छोटे पुछत मुझे आगया बनने के लिए मोटिवीट के थेंक्यू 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 अवर्वन